नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं BSNL कंपनी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि जिस तरीके से आप इस वीडियो के टाइटल और थंबनेल पर पढ़े हैं, BSNL कंपनी के ऊपर ट्राई यानी telecom regulatory authority of India की तरफ से show-cause notice भेजा गया है, जिसके अंदर BSNL को ऑलमोस्ट एक हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर पेनल्टी देना हो सकते हैं। BSNL काफ़ी मुश्किल के अंदर पड़ चुका है, क्योंकि ये जो show-cause notice है ये मई 2023 के अंदर BSNL को भेजा गया था, लेकिन अभी तक BSNL कंपनी की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया है, जिस कारण से इतने बड़े अमाउंट ऑफ पेनल्टी BSNL को देना हो सकते हैं। आखिरकार प्रॉब्लम क्या कुछ हुआ है इसके बारे में पूरा डिटेल्स इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। दोस्तों पर्टिकुलरली अगर मैं BSNL कंपनी की बात करता हूं तो फाइनेंशियली तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगलिंग कंपनी है, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से तीन बार रिवाइवल पैकेज मिलने के बाद अभी फाइनेंशियली काफ़ी स्टेबल है और BSNL अपने 4G और 5G service को लॉन्च करने की कोशिश कर रहा है। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाकर आपको बताया था कि एयरटेल, वोडाफोन और आइडिया, ये जो तीन कंपनी है, क्योंकि वोडाफोन आइडिया जबकि मैं बात कर रहा हूँ तब दोनों अलग कंपनी था, तो ये तीनों कंपनी के ऊपर मिलाकर ऑलमोस्ट 3050 करोड़ रुपए का पेनल्टी लगाया गया था पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शन इश्यूज के साथ। अगर आप काफी दिन से मोबाइल सर्विस को यूज कर रहे हैं तो एक बार रिवाइंड करके देखिए 2016 साल के अंदर जब रिलायंस जियो नया नया लॉन्च हुआ था और आपको फ्री सर्विस दे रहा था, तब के अंदर एक प्रॉब्लम आप काफी बार फेस किए होंगे, पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शन इशू। इसका मतलब अगर आप किसी दूसरे कंपनी का सिम यूज़ करते हैं और अगर आप जियो के ऊपर कॉल करना चाहते हैं तो कॉल लग नहीं पाते हैं, या आप अगर जियो की sim card यूज़ करते हैं और किसी दूसरे कंपनी के ऊपर कॉल करना चाहते हैं तो भी लग नहीं पा रहा था। तो इसे कहते हैं पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शन, मतलब एक कंपनी से दूसरे कंपनी के ऊपर जब भी यहाँ पर कॉल ट्रांसफर होते हैं, एसएमएस ट्रांसफर होते हैं, इसे पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शन कहा जाता है। और जिस कारण से मतलब जो बाकी कंपनी है एयरटेल, वोडाफोन आइडिया जैसे कंपनी जो है वो इस पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शंस को रोक रहा था, जो ट्राई का जो नियम है या जो गवर्नमेंट का नियम है इसके खिलाफ है, जिस कारण से 3050 करोड़ रुपए का पेनल्टी जो है वो ये तीन कंपनी के ऊपर लगाया गया था, क्योंकि 2016 के अंदर वोडाफोन और आइडिया अलग कंपनी था। लेकिन BSNL के साथ भी ऐसा प्रॉब्लम्स है। अभी भारत के अंदर एक रेगुलेशंस है जिसे कहते हैं पीओएल यानी पॉल रेगुलेशंस। अभी इस रेगुलेशंस के अंदर कहा क्या जाता है, इस रेगुलेशन एक framework को देते हैं जिसके अंदर जो पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शन इशू है या जो कॉल क्वालिटी, सर्विस क्वालिटी और एसएमएस क्वालिटी है, ये यहाँ पर डिटरमाइन करते हैं। यानी जो पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शन है उसका framework ये देते हैं। सेकंड जो है पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शंस के अंदर कुछ पैसे यहाँ पर दोनों कंपनी के ऊपर अदला बदली होते हैं। इसके अंदर दोनों कंपनी को बैंक गारंटी देना होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं एकदम आसान भाषा में आपको समझा देता हूँ क्या कुछ चीजें यहाँ पर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल रिलायंस जियो से एयरटेल के ऊपर कॉल जा रहा है, इसके अंदर रिलायंस जियो को एयरटेल को हो, मैं एकदम नॉर्मल एग्जांपल देकर आपको बताता हूं कि हर कॉल कनेक्ट करने के लिए एक रुपये देना होता है। तो अगर हज़ार कॉल एक दिन के अंदर होते हैं तो यहाँ पर रिलायंस जियो एयरटेल को हज़ार कॉल देते हैं, क्योंकि जियो कंपनी का ग्राहक एयरटेल के ऊपर कॉल किया। ठीक सिमिलर तरीके से एयरटेल के कुछ ग्राहक जियो कंपनी के ऊपर कॉल करेंगे, तो मान लीजिए कि 800 ऐसे एयरटेल के ग्राहक है जो जियो कंपनी के ऊपर कॉल किया, तो यहाँ पर क्या होते हैं कि एयरटेल कंपनी जियो को आठ सौ रुपए देंगे। तो इसके अंदर क्या होता है कि दो सौ रुपए का गैप हो जाता है, मतलब दो सौ रुपए रिलायंस जो एयरटेल को ज़्यादा दे रहा है क्योंकि उनका जो कॉलिंग का अमाउंट है वो ज़्यादा है। तो यहाँ पर दोनों कंपनी को एक बैंक गारंटी रखना पड़ता है, मतलब दोनों कंपनी ये पेमेंट के अंदर अगर किसी भी तरीके का प्रॉब्लम होते हैं या बाद में अगर नहीं दे पाते तो ये जो बैंक गारंटी उन्होंने रखा है, ये बैंक ये जो पैसों का सेटलमेंट है वो यहाँ पर करेंगे। तो हर एक कंपनी को हर एक सर्कल्स के ऊपर ऐसे बैंक गारंटी को रखना पड़ता है। लेकिन BSNL के ऊपर ये एलिगेशंस लगाया जा रहा है कि BSNL के अंदर जहां पर उनका रेवेन्यू ज़्यादा इनकम नहीं हो रहा है वो बैंक गारंटी को शो नहीं किया है। उसी के साथ ये पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शंस के ऊपर काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि BSNL से अगर किसी दूसरे कंपनी के ऊपर कॉल किया जाए तो कॉल ठीक तरीके से लग नहीं पाता है। जियो, एयरटेल, वोडाफोन आइडिया ये सारे कंपनी के अंदर जो पॉइंट ऑफ इंटरकनेक्शंस का इशू ये सात साल पहले का है, लेकिन BSNL अभी के टाइम के अंदर ऐसा प्रॉब्लम कर रहा है। ये हालांकि काफ़ी दिन से करते हुए आ रहा है, लेकिन ट्राई का नज़र में आया अभी के टाइम के अंदर, आज से कुछ महीने पहले, जिस कारण से मई 2023 के अंदर ट्राई की तरफ से BSNL को शो कॉज नोटिस भेजा गया था कि भाई देखो आपके पास कुछ ऐसा प्रॉब्लम्स हो रहा है, आप इस प्रॉब्लम को ठीक करो या इसके अगेंस्ट जो भी शो कॉज के अंदर लिखा हुआ है वो यहाँ पर बताओ। लेकिन BSNL की तरफ से इसके अंदर कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया गया। जो पेनल्टी का अमाउंट है हर सर्कल्स के अंदर एक दिन के अंदर एक लाख रुपए तक के पेनल्टी यहाँ पर हो सकते हैं। और अगर कैलकुलेट करके देखा जाए आज के दिन तक BSNL के अंदर टोटल पेनल्टी का अमाउंट एक हज़ार करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का हो जाते हैं। तो अगर BSNL को यहाँ पर गिल्टी पाया जाता है, अगर BSNL इस शोकॉज का जवाब यहाँ पर नहीं देते तो ट्राई डेफिनेटली BSNL के ऊपर एक्शंस लेंगे और एक हज़ार करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का जुर्माना BSNL को यहाँ पर देना हो सकते हैं। BSNL सरकारी कंपनी है और सरकारी कंपनी होने के नाते BSNL को ऐसा कोई छूट नहीं मिलेंगे, क्योंकि जो गाइडलाइंस है भारत के अंदर वो हर एक कंपनी के लिए सेम है, वो सरकारी हो प्राइवेट हो हर एक कंपनी के ऊपर सेम है, जिस कारण से BSNL को ये पेनल्टी देना हो सकता है। अभी देखते हैं इसके ऊपर BSNL किस तरीके के एक्शन यहाँ पर लेते हैं या BSNL इसके रिस्पॉन्स में, शोकॉज के रिस्पॉन्स में क्या कुछ चीज़ कहते हैं। लेकिन अभी के टाइम के अंदर जो कंडीशन है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म है, जो हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। तो इस तरह अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लाइक उनको दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।